हाई एब्रीवान मैं कुमकुम सिंग आप सबों के शाहत आज में मास्क बनाने का तरीका शेयर कर रही हूँ अभी पुरी बिश्व को करोना वायरिश अपनी चपेट में लिए है और इसका कोई सट इलाज अभी तक नहीं निकला है प्रिकॉशन ही इसका इलाज है इसके यह डिमांड चाहिए रहे का उतना नहीं मिलेगा अगर आप 10 डिमांड करते हैं तो शायद 2 मिले तो मैं आपके साथ मास्क बनाने का तरीका शेयर कर रही हूँ और बहुत ही इजी वे में जैसे जिन बच्चों को जो बाहर रहते हैं जिने स्टीच करना भी नहीं आता वो Яशील करशायता से मास्क बनाकर तयार कर सकते हैं और जिनें शुचिंग आता है वो घर में भी बनाकर तयार कर सकते हैं और मैं दोनों तो अब देता है छाय लिवाende ही जरूर हो गार। इससे मास्क बनाने बहुत आशान में और कुरोना वारस के लिए तुछ घंटे पर यूर्प हो पहत्ति हैं। तो देखिए इसके साथ क्या करना है पहले इसका जो किनारे का बात है यह बाला जाटकों मैं कर दे रहे हूं आपने कर दिया देखिए यह देखिए मैं इस 7 इंच का लंबाईली हूं कि कर दिख लिए हैं और इस साइट से 5 इंच अब इसको इसे तरह से कट कर लेंगे कर दो अब दो जन्यान जया करते हैं अब आप दो जांतकि अब आपड़ी यूजा we आपड़ी को नहींडे तरह से तरह से तरह से नहींडे हाला कादूली गर अब से को ती घर आप मर कर दो ही जाँ अब मैं इसको स्टीच कर दे रही हूँ देखें शुवी धायगा लें और इस सब को पह निकाल के हटा दूंगे जैसे मैं प्लेट्स की हूँ बस बसे इसको सिल लेलना है पकड करके अब यहां पर हम गांट लगा देंगे जैसे हम शिला इधर किये उसी तरह किसे इधर भी कर दिये अब देख सकते हैं इसको ऐसे खोल के अब देख सकते हैं कैसे बनेगे अब मैं इधर देखिए यूट बर गोल वाला रवर देख रहें इसके मैं से गाट लगा दूंगे अच्छे से लगांगे इसको टाइट कर लेना है इससे खूले नहीं जो में धागा देखिए यह जो सिलाई की हो उसको बसमें इस साइड पर दे रहें और यह जो गाठ जो लगाई हूं उसको भी इस तरह ठब़ूंगे इसको हलकाल कैसे सील देंगे पर हम यहां पर गाट लगा देंगे यह एक्स्ट्रा धागा इसको कार दे रहे हूं अब देख शकते हैं इदर कितना बढ़ियां त्यार हूँ उसी तरीके मैं इधर भी कर दे रहे हूं कर देखिए उसी तरीके शे इसे भी हैं ऐसी करेंगे हैं यहां काट लगा देंगे कर देखिए मेरा देखिए मास्क बनके त्यार हो गया है इसको गया ऐसे अब आसानी से बनके देखिए इस तरह से त्यार हुए एक तरीका यह है जो बनके में त्यार हो गया है अब दुस्रा तरीके में बदाती हूँ देखिए यह भी मैं गरेबक्स ही बना देखिए अब देख शक्ते पाशान रहे होंगे इसको यह भी अब इसका नाप्त में बता रहे हूं यह इधर से किनारे से ले लेंगे साप इंच लेना इसको देख शक्ते हैं मैं यहां पर दाग लगा देखिए और इधर से इस किनारे शे मैं चेंज में ली लेड़ी हम आ यह मैं बच्रोगे बता रही हुँ जिनके पास सभी धागा भी नहीं होता है पर उनको मस्तों । जरुरी है है सबको लगाना तो स्ठेपल करके भी बना सकते हैं बहुत आशान तरिके शे उनके लिए बता रही हुना कि नाइरे का पाटी कट कर दूँए कि पीछ सी लग हुआ रहता है जो एक्स्ट्रा पाट है इसको में हटा दूँगे कि नाइरे का पाटा टा दिए अब इसे क्या करना है अब सिंगल का भी बना सकते हैं पर मैं डबल का बना रही हूं इसको ऐसे कि नाइरे से मुरते जाएं करना है लेकिन तीन का भी सबका एक जगा पर देखिए एक जगा अठाच करना है ऐसे तीन ही फ्राइट प्लेट डाली है एक दो और यह तीन प्लेट डाले लेकिन तीन हो यहां पर पकड़ा जाएगा एक स्टेपलर लेले इसको इसे बीच में स्टपल कर दें देखिए इस्टपल हो गया देख सकते हैं उसी तरीक समें इधर भी कर दूंगे सेन तरीका शें कि एक दो और एक तीन है कि देख सकते हैं जैसे मैं प्लेट डाली थी उसी तर से यहां पर मैं एक किस्टपल लगाते हैं अब देखिए जैसे खुल जाने देख सकते हैं हमें इसमें यह प्लास्टिक लगा लूँ देखिए यह दो रबर ले लिए देखिए पतला वाला दून बराबर साइज का कट करना है अब स्कूप फिर से बांध लेंगे हम कर देखिए कर देखिए तब यह टाइट होगा अगर छोड़के खिचेगा तो खुल जाएगा अब यह टाइट होगा अब नहीं खुलेगा अब यह नहीं खुलेगा उसी तरह से में इसको भी कर दे रहे हूं इसे क्या करना है इस्टेफल वाला साइज है देखिए इस तरह से इसको खुला हुआ दिख रहा है अच यह गए दिखा देखिए इस पर दो बारह में इस्टेफल लगाएंगे एक यहां पर लगादेना हुआ इसे टाइट हुएगा खुलेगा नहीं देख सकते हैं उसी तरह से में इधर भी लगा देखिए इसको अंदर कर देना है कर देखिए बहुत आर्षान तरीकेशे बन के प्यार हो गया अब इसको ऐसे करके मास का पहल लें देखिए मेरा दो बन के तियार होगे दो तरीकेशे में बनाई हूँ एक सिलकर के के स्टेपिलर डगा के अब तीसरा और भी आर्षान तरीका बता रहेंगे तीसरा तरीका है एक रूमाल ले लेंगे अगर आपके पास मास्क नहीं है और आप जल्दी में कहीं आपको निकल आ अपकर दी मैं और यह दो फोल लंबे में करना है देखिए में दो फोल करना है इसको स्टीच बी नहीं करेंगे अब मैं क्या करूंगे जो आ आपको मार्केट में जो रबर मिलता है देख सकते हैं इसको इसमें डालोंगे इस से डाल दी अभी एक मैं इदर से डाल देरी हूँ जोनों का बराबर कर लेंगे देखिये अब इसको क्या करेंगे इस सोर से फोल करेंगे फ्टाइस को आप बढ़ा कर देरी हूँ अब एक इदर से भी मैं फोल को इसको क्या करेंगे कि इसके अंदर यह से डाल देंगे डाल लें के बाद क्या हुआ है एक यह और यह की है आराम से मास्क बना सकते हैं इसको यह तीसरा तरीका और मैं चाहता भी बता रहूं देखिये यह फिर मैं चौथा तरीका भी बता रहूं और भी करी बैग भी है देखिए अब देखिए करी बाग है इसको भी पहले इस पाट को कट करके हटा दूंगे इसको अटा दी में देखिए अब एक पेपर पेश को कट करके त्यार कर देखिए अब एक पेपर पर उसको कट करके त्यार कर देएं इस पर लंबाई लेंगे हम आठ है इस देखी इत्ना है यह दिए अब देख श्लाइक में तो अज़िए छेव है आधि अगर क देखिए इसको आधना देखिए इसको आट कर देना है ऐसे फूर्ण करके फिर इसको मैं ऐसे फूल कर दूंगे और यह देखिए यह जो जुड़ा हुआ पाथ है इस साइड से मैं इसको ऐसे तख करूए ऐसे मोड़ा है अब इसका चौड़ाय में बताती हूं नाप करके इसको ऐसे करके इसको कट कर देना है अब देखिए ऐसे हो गया है अब इसको थोड़ा से यहां पर कट करने हूं हलका सा इकोना देख सकते हैं कितना कट कर देख थोड़ा सा अब इसको में खूलका को दिखार हो इस तरह का तयार हो गया देखिए अब इस एप में मुझे कपड़ा का कट करना है कपड़े को सबसे बहले एक की नारा पाट को में हटागे इसको भी मैं नाप ले रही हूं यह आट इंच वह देख सकते हैं यह आट इंच वह और इधर से चे लेंगे हैं ऐसे करके इसको गोल्ड कर देंगे आप पेंसिल से दाग भी कर सकते हैं पर छोटा है तो यह ऐसे करके नाप करके इसको कट कर सकते हैं देखें यह जॉइंट है इसको भी मैं कट करके हटा दे हूँ अब क्या करना है इसको आशे करके इस पेपर को बठा लेंगे देखें मेरे पेपर एक में फिट्टू के इस पी दिखिया देख सकते हैं और पेपर को ऊपर करके इसको बठा लेंगे ऐसे फोल्ड करते हैं इसको पीपर को पकड़के कट करने हैं सुबस थोड़ा हटा हटा की कट करने हैं और यह तिर्चा पाथ है इससे भी कट कर देखें करना हैक मैं जिस साइड तिर्च्य कट की हूं जैसे कम है उससी किहृँ को नहीं सिलना है जिससे तिर्च्य कंवकर करला है अगकर Ezra घुण को तो पोचंगा नकारैना, ठात् मोच अप्षेवार्ऽा, रिमन आत्पता है और्मे प्हिंग, यह देखें, रबर लेनिया से दूर बराबर से पूर काट कर देना है, यह देखें, इसको ऐसे जिकर करें देखें, राइट हो गया है, अब उसी तरी की से दूसरा भी बांद दे रहे हैं, अब इसे अंदर से शिलाए कें उसी साइड में इसको ऐसे लखना है, इसको सिल देना है, दालो गार्ट लेना देरी में, इस दालो अंदर कर देना है, इस अंदर कर देना है, यहां पर गाट लगा देंगे इसे खूले नहीं देखिए इस तरफ में लगा दी हूँ अभी दूसरे साइड में लगा रही हूँ मेरे देखिए चोटा तरीके का मास्क बनकते यारोंगे में को दिखारियों चार तरीके का मास्क बनकते यारोंगे है अब बहुत ही कम पैसे में घर में बहुत ही आराफ्शा बनागत त्यार कर शकते हैं आपको बेरा यह वीडियो कैसा लगा कमिट कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब जरूर कीजिए लाइक कीजिए बहुत हीक हैं झाल कीजिए मेर शेयर कीजिए ओएफजब जरूर त्यक्राइब बहुत हैं इकाल झाल ससब्सके बहुत हैं झाल